Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे कुछ स्टॉक के बारे में जो कि अगर आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है आपको बिल्कुल डरने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। और इसमें कुछ स्टॉक के बारे में भी हम बात करेंगे लास्ट में, जो कि हमारा टारगेट प्राइस तक आ चुका है। अगर आपके पोर्टफोलियो में रहेगा, मेरे हिसाब से आपके पोर्टफोलियो में रहेगा, आप अगर रेगुलर व्यू करते हैं वीडियो को, मुझे लगता है आपको 100% ये स्टॉक आपके पास में रहेगा। तो दो स्टॉक है, ऐसा दो स्टॉक है जो कि हमारा टारगेट प्राइस तक आ चुका है, तो टारगेट प्राइस में ज़रूर आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए। ये मेरा व्यू है, आगे आपका व्यू भी चेंज हो सकता है, आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिए तो आपको पता चल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अभी चलिए पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि नेस्ले इंडिया है। फ्रेंड्स, अगर आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो आपको बिल्कुल आपको डरने का कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। इसका अभी रिजल्ट आया, रिजल्ट के ऊपर अगर हम जाएंगे तो यहाँ पे देख लीजिए कि 182 करोड़ का मार्केट कैप है। ठीक है, debt free company, almost debt free company है और प्रमोटर प्लेज जीरो है। अगर ऑल टाइम हाई देखेंगे 20,600 के पास में ऑल टाइम हाई है। अभी जो अभी चल रहा है, अभी एटीन थाउ-, अभी 18,900 के पास में चल रहा है। तो इसी हिसाब से अभी ये स्टॉक में आपका पोजीशन होना ही चाहिए, तो आपको ये स्टॉक में बने रहना चाहिए। अगर आपके पास में अगर फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो अभी एक बार देख लीजिए जो प्रॉफिट आया है 3542 करोड़ का सेल्स हुआ था जो कि पिछला सितंबर में। अभी का अगर हम सेल्स देखेंगे 3800 करोड़ का सेल्स है। एक बढ़िया सा सेल्स में भी एक इंप्रूवमेंट दिख रहा है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे प्रॉफिट में जो कि 587 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, अभी 617 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। प्रॉफिट में 5% का ईयर ऑन ईयर राइज हुआ है। ठीक है, अगर इसी हिसाब से हम देखेंगे प्रमोटर का होल्डिंग यहाँ पे देख लीजिए 62% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है और एफआई के पास में 12% का होल्डिंग है, 8% का जो कि डीआईआई के पास में होल्डिंग है, जो कि अभी कांस्टेंट है। ये होल्डिंग बिल्कुल कांस्टेंट है। ठीक है, तो अगर आज के दिन का हम डिलीवरी भी देखेंगे, आज के दिन में forty eight percent, forty eight point nine percentage का डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स ये स्टॉक में। एक फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आप बिल्कुल होल्ड कीजिए। अगर आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है फ्रेंड्स, ये लेवल पे जरूर आप इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, जरूर आएगा ये लेवल पे। आपको अभी, अभी एंट्री लेने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये स्टॉक जरूर यहाँ इस लेवल तक जरूर आएगा। ठीक है, तो ये लेवल का बिल्कुल इंतजार कीजिए, जो कि 18,000 का लेवल तक जरूर ये स्टॉक आ सकता है। ठीक है, तो ये स्टॉक जब यहाँ पे आएगा तो उसके बाद में आप अक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। अगर फ्रेश इन्वेस्ट करना है तो, तो भी करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में फ्रेंड्स बात करेंगे जो कि ब्रिटानिया। अगर आपके पास में ये स्टॉक है तो इसका एक बार रिजल्ट देख लेते हैं। अभी इसका रिजल्ट आया है ब्रिटानिया का, एक लार्ज कैप कंपनी है। ठीक है, 89,000 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर इसका हम देखते हैं आरओसी, अभी 45 का आरओसी है, इसका अभी आरओसी 45 का है।
डेट लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा है, जो कि 1.5 परसेंटेज का डेट है और प्रमोटर प्ले ज़ीरो है। ऑल टाइम हाई अगर देखेंगे 4100 का ऑल टाइम हाई है, अभी 3600 के पास में ट्रेडेड हो रहा है। अगर इसका हम प्रॉफिट देखते हैं, जो कि सेल्स में भी इम्प्रूवमेंट है, जो कि लास्ट क्वार्टर में थ्री लास्ट सितंबर में ईयर ऑन ईयर अगर देखते हैं तो 3419 करोड़ का सेल्स था लास्ट सेल्स में सितंबर में। अभी का सितंबर में 3600 करोड़ का सेल्स है, सेल्स में तो इम्प्रूवमेंट है। अगर हम यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखते हैं 498 करोड़ का नेट प्रॉफिट पहले था, तो अभी का सितंबर में यहाँ पे 384 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट आया। तो नेट प्रॉफिट में यहाँ पे 23 परसेंटेज का डिक्लाइन है फ्रेंड्स। तो इसी हिसाब से अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा बैलेंस शीट भी देख लेते हैं फ्रेंड्स, अगर बैलेंस शीट में हम देखते हैं रिजर्व यहाँ पे four thousand six three hundred crore का था, उसके बाद में मार्च में रिजर्व हो गया 3500 करोड़, जो कि रिजर्व कम होते जा रहा है। तो यहाँ पे रिजर्व 1700 करोड़ का रिजर्व है। अगर बोरोइंग देखेंगे यहाँ पे पहले मार्च में था 1500 करोड़ का बोरोइंग, पहले तो debt free company almost debt free था, उसके बाद में 1500 करोड़ का बोरोइंग हुआ कोरोना के टाइम पे, उसके बाद में यहाँ पे 2100 करोड़ का बोरोइंग हुआ, अभी 2800 करोड़ का बोरोइंग है, जो कि रिजर्व से भी बोरोइंग ज़्यादा है। तो ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है, बाकी कंपनी में कोई भी प्रॉब्लम ऐसा नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है। तो कंपनी का अगर हम देखते हैं यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो कि कंस्टेंट है, 50 परसेंटेज का कंस्टेंट है। अगर एफआई के पास में देखेंगे 17 परसेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर डीआई के पास में देखते हैं 11 परसेंटेज का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 20 परसेंटेज का होल्डिंग है। तो एक Multibagger स्टॉक है, अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे देखिए ये 10 साल में 31 परसेंटेज का सी रिटर्न दिया है, ठीक है। प्रॉफिट ग्रोथ को बिल्कुल फॉलो किया है स्टॉक का सी ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आर भी कंपनी का 39 परसेंटेज का आर है, जो कि 10 साल में सी में, ठीक है। बढ़िया सा स्टॉक है, लेकिन प्रॉब्लम एक है कि यहाँ पे डेट थोड़ा सा ज़्यादा है और ये थोड़ा सा नेगेटिविटी है, नहीं तो बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक लार्ज कैप स्टॉक है, इसमें कोई डरने का कोई रीजन नहीं है। अगर आपका पोर्टफोलियो में स्टॉक है तो होल्ड करके चलिए, तो आपको जरूरी ऑल टाइम हाई दिखा सकता है। काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है और किसी भी टाइम पे एक अच्छा सा रैली भी स्टॉक में आ सकता है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि कैम्स के बारे में बात करेंगे। कैम्स एक Multibagger स्टॉक है फ्रेंड्स। ये स्टॉक में अगर आपका पोजीशन है तो आप लॉस बुक मत कीजिए, क्योंकि अभी अभी अगर आप इसी भी कहीं पे इसी रेंज पे अगर आपने एंट्री किए हैं तो आप लॉस बुक मत कीजिए। एक Multibagger स्टॉक है, आपको आने वाले दिनों में एक बढ़िया सा रिटर्न दे सकता है, ठीक है, इसमें कोई डाउट भी नहीं है। लेकिन जब स्टॉक ने इतना बड़ा सा रैली दिखाया है तो इसी हिसाब से थोड़ा सा कंसोलिडेशन भी करना चाहिए। अगर कंसोलिडेशन नहीं होगा तो हम लोग फिर कैसे एंटर करेंगे ऐसा स्टॉक में, ठीक है। मैंने तो ऑलरेडी बाय करके रखा हुआ है, आपको भी मैंने कम्युनिटी टैब में बताया भी था। यहाँ पे देखिए इसका रिजल्ट भी आने वाला है। अगर हम देखते हैं यहाँ पे 15 तारीख को रिजल्ट आने वाला है, ठीक है, तो एक बार रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद में हम इस स्टॉक के बारे में फिर से चर्चा करेंगे। अगर हम देखते हैं आज के दिन का डिलीवरी 64% का डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, एक बढ़िया से डिलीवरी इसको हम मान सकते हैं, ठीक है। स्टॉक में कोई भी प्रॉब्लम नहीं, आप बने रहिए। अगर आपको बाय करना है अभी भी आप बाय करके चल सकते हैं, लेकिन कोई भी फ्रेंड्स आप बाय करेंगे ना खुद का एनालिसिस पे कीजिए, मेरा कहने पे नहीं। अगर आप खुद का एनालिसिस पे करेंगे स्ट्रॉन्ग में स्टॉक में जहाँ पे थोड़ा सा अगर वहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन आएगा ना तो आप होल्ड करके चल सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि कैस्ट्रॉल इंडिया फ्रेंड्स। अगर कैस्ट्रॉल इंडिया में आपका पोजीशन है तो आप अभी इसमें थोड़ा सा बने रहिए। हमने आपको यहाँ पे भी बताया था कि यहाँ पे पोजीशन बना के चल सकते हैं। अगर आपका पोजीशन है तो आप बने रहिए। तो ये प्राइस आपको ज़रूर दिखा सकता है कि किसी भी वक्त दिखा सकता है कि एक महीने में हो सकता है, वन वीक्स में भी हो सकता है। ये प्राइस आपको ज़रूर दिखा लेगा जो कि 154 का लेवल है। अगर आपका अपर लेवल का बाइंग है तो आप इस स्टॉक में बने रहिए, ये एक अच्छा सा मूवमेंट आ सकता है क्योंकि काफ़ी दिन से स्टॉक में कंसोलिडेशन हुआ है, ठीक है, देख रहे हैं ना। तो यहाँ पे 2017 से लेके, सॉरी 2017 नहीं, अगर ऑल टाइम हाई देखेंगे 2015 है, 2015 से 2014 से 2014 से लेके अभी तक का कंसोलिडेशन चल रहा है। अगर आप इतना दिन इसका दर्द सहा है ना तो मेरे हिसाब से आपको अभी रुकना चाहिए, अभी लॉस बुक बिल्कुल भी करना नहीं चाहिए। आपको बिल्कुल एक गेन मिल सकता है जो कि यहाँ तक आपको ऑल टाइम हाई तक बिल्कुल जा सकता है ये स्टॉक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम इसका प्रॉफिट भी देखेंगे ना, अभी कंपनी का रिजल्ट भी आया है, एक बार अर्निंग पे भी फोकस डाल देते हैं। देखिए एक तेरह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। अगर आरओसी देखेंगे तो 56 का आरओसी है, बढ़िया है, डेट फ्री कंपनी है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे प्रमोटर प्लेज देखेंगे, जीरो प्रमोटर प्लेज है। ऑल टाइम हाई जो है 272 का, अभी 139 पे है। इसका हम अगर हम सेल्स देखते हैं, सेल्स पहले 883 करोड़ का था सितंबर में, अभी 1073 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो बढ़िया सा इंप्रूवमेंट है। अगर हम नेट प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे 205 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, अभी यहाँ पे 186 करोड़ का नेट प्रॉफिट आया है। तो नेट प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन है जो कि 9% का डिक्लाइन है। अगर यहाँ पे हम देखते हैं प्रमोटर का होल्डिंग 51% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, बढ़िया सा होल्डिंग है। एफआई के पास में 12% का होल्डिंग है, डीआई के पास में 16% का होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 20% का होल्डिंग है, होल्डिंग भी कांस्टेंट है। तो अभी स्टॉक में कोई नेगेटिविटी नहीं है, तो आप बने रहिए, आपको एक बढ़िया सा मूवमेंट है स्टॉक में दिखा सकता है। अभी धीरे धीरे सारे स्टॉक ऑल टाइम हाई लगा रहे हैं, तो इनका भी टाइम आएगा, हर एक स्टॉक का टाइम आएगा। ऐसा नहीं है कि आपका स्टॉक नहीं चल रहा है तो आपको बिल्कुल लॉस में सेल करना है, नहीं, बिल्कुल नहीं है। अगर आपने एनालिसिस करके लिया है तो वेट करना भी इतना ज़रूरी है। जब पोजीशन बनाते हैं उस हिसाब से वेट करना भी बहुत ज़रूरी है किसी भी स्टॉक में। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि deepak nitrite है फ्रेंड्स, अगर आपका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो आपको बढ़िया सा Multibagger रिटर्न देगा। अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में होल्ड करके चलते हैं, अभी भी आप अभी थोड़ा सा क्वांटिटी अभी ऐड करके चल सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक लो लगाने के बाद में स्टॉक थोड़ा सा रिवर्सल स्टार्ट हो चुका है, तो अभी इसी लेवल पे दो ग्रीन कैंडल भी स्टार्ट हो चुका है। तो अभी अगर इसी लेवल पे आपको बाय करना है स्टॉक में, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बाय करके चल सकते हैं। इसका जो रिजल्ट आया था ना, एक बेहतरीन रिजल्ट आया था। अगर deepak nitrite का अगर रिजल्ट हम चेक करेंगे ना, यहाँ पे देखिए बत्तीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, R O C thirty nine point nine है। अगर डेट देखेंगे तो ऑलमोस्ट डेट ज़्यादा नहीं है, zero point one four percentage का डेट है। ऑल टाइम हाई देखेंगे तो थ्री थाउजेंड का अभी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड के पास में है, अभी स्टॉक अवेलेबल है। अभी अगर यहाँ पे प्रॉफिट देखते हैं ना, यहाँ पे देखिए सेल्स देखिए 987 करोड़ का सेल्स था, अभी इस क्वार्टर में सोलह सौ इक्यासी करोड़ का सेल्स हुआ है। सेल्स में बढ़िया सा जंप हुआ है, ठीक है। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं 170 करोड़ का पहले प्रॉफिट था, अभी 254 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में एक बढ़िया सा यहाँ पे जंप हुआ है, 49% का प्रॉफिट में यहाँ पे राइज हुआ है प्रॉफिट में। तो ये स्टॉक में आप बने रहिए, बढ़िया सा आपको रिटर्न मिल सकता है। अगर आपको बाय एंड डिप्स के स्ट्रैटेजी अप्लाई करना, अभी थोड़ा सा एक दो क्वांटिटी लेके चल सकते हैं आपका लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में, ठीक है। अगर आप swing trade में लेना चाहते हैं तो भी लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये स्टॉक में आप swing trade के लिए पोजीशन बनाएंगे तो फिर भी आपको एक थर्टी थ्री परसेंटेज का गेन मिल सकता है। ऐसा स्टॉक में swing trading करेंगे तो बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिक्स मंथ्स में गेन आपको ईजिली आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि Goodyear है। हमने ऑलरेडी पोजीशन बना के रखा हुआ है। अगर आपका पोर्टफोलियो में नहीं है, अगर आप swing trade के लिए कोई भी स्टॉक लेना चाहते हैं, ये स्टॉक में पोजीशन बना के चल सकते हैं, क्योंकि काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है। ये कंसोलिडेशन मुझे लगता है अभी ये जो गेन है आपको थ्री टू सिक्स मंथ्स में इजीली मिल सकता है, जो कि twenty eight, twenty nine percent, thirty percentage का गेन है। अगर अभी का करंट मार्केट प्राइस से अगर हम चेक करते हैं, यहाँ पे एक थर्टी परसेंटेज का गेन आपको फ्रेंड्स मिल सकता है। एक बढ़िया सा स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, फंडामेंटली कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज इसका रिजल्ट का डेट था, एक बार देख लेते हैं। रिजल्ट अभी इसमें पब्लिश नहीं हुआ है। अगर हम इधर भी जाके देख लेते हैं Goodyear का रिजल्ट एनएसई पे, अभी रिजल्ट इधर शो नहीं हो रहा है, तो रिजल्ट के बाद में एक बार चर्चा करेंगे स्टॉक पे। लेकिन बढ़िया सा स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपका पोर्टफोलियो में है, अभी टाइम देने का ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा हर कोई स्टॉक डेली नहीं भागेगा। आज भी एक स्टॉक में मेरा प्रॉफिट आया, प्रॉफिट बुकिंग मैंने आज एक स्टॉक में किया हूँ, लेकिन वो स्टॉक में लास्ट में बताऊंगा आपको कौन सा स्टॉक में किया हूँ और कौन सा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया हूँ, वो भी लास्ट में आपको बताऊंगा। कुछ स्टॉक में भी आज इन्वेस्टमेंट मैंने किया हूँ, ठीक है। यहाँ पे एक बढ़िया सा रिटर्न दे सकता है, थर्टी परसेंटेज का रिटर्न आपको सिक्स मंथ्स में इजीली मिल सकता है, थ्री मंथ्स में भी मिल सकता है। इसमें बने रहिए।
फ्रेंड्स, और एक हुडको के बारे में मैंने आपको वीडियो बना के बताया भी था कि यहाँ पे एक बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी है, अच्छा सा गेन आपको मिल सकता है। अगर आपने पोजीशन बनाया हुआ है तो होल्ड करके रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये स्टॉक में आपको बढ़िया सा गेन मिल सकता है। अभी अगर फ्रेश आपको एंट्री लेना चाहते हैं, अभी भी फ्रेश एंट्री लेके चल सकते हैं, जो कि यहाँ तक इजीली मिल सकता है, जो कि आपको थ्री मंथ्स में ट्वेंटी वन परसेंटेज का गेन मिलेगा, ठीक है। बढ़िया सा स्टॉक है, क्यों मैं बोल रहा हूँ उसका रीजन है, उसका पीछे का अगर रीजन भी हम बात करेंगे, इसका रिजल्ट भी एक बार रिजल्ट देख लेते हैं हुडको का। हुडको का भी रिजल्ट नहीं आया, लेकिन पिछला रिजल्ट देख लेते हैं, जो कि लास्ट अगर क्वार्टरली ईयरली रिजल्ट देखेंगे 1780 करोड़ का लास्ट चार क्वार्टर में रिजल्ट है। देखिए प्रॉफिट सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट है, अगर हाईएस्ट प्रॉफिट के पास में है तो ऑल टाइम हाई तक ये स्टॉक जरूर जा सकता है, जो कि ऑल टाइम हाई 102 है। और बुक वैल्यू देखिए 65 का बुक वैल्यू है, करंट लेवल पे 65 पे ट्रेड हो रहा है। तो इतना बड़ा सा प्रॉफिटेबल कंपनी यहाँ पे नहीं रह सकता है, तो जरूर ऑल टाइम हाई पे जाएगा। अगर इसका प्रमोटर देखेंगे ना, प्रमोटर के पास में स्ट्रांग होल्डिंग है जो कि 81% का है, सरकारी कंपनी है, द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, ठीक है। ये स्टॉक में बने रहिए, आप लॉस बुक मत कीजिए, एक बढ़िया सा गेन आपको मिलेगा। अगर आप नॉर्मल एंट्री लेना चाहते हैं तो भी swing trade के लिए आप एंट्री लेके चल सकते हैं, अच्छा सा गेन आपको मिल सकता है यहाँ पे, जो कि शॉर्ट टर्म में 21% का गेन मिल सकता है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो मतलब लॉन्ग टर्म मीन्स 1 से 2 ईयर अगर होल्ड करेंगे तो भी यहाँ पे 100% का गेन आपको मिल सकता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में फ्रेंड्स बात करेंगे, जो कि इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस है। इस स्टॉक में हमने भी पोजीशन काफ़ी दिन से यहाँ से बनाए हुए हैं। अगर आपने बनाए हुए हैं तो स्टॉक को होल्ड करके चलिए, ये ये प्राइस कभी भी आ सकता है, 312 तक का प्राइस कभी भी आ सकता है। जिस हिसाब से अभी हर एक स्टॉक में एक बढ़िया सा एक मोमेंटम चल रहा है, तो ये स्टॉक में भी बढ़िया सा मोमेंटम आ सकता है किसी भी वक्त। आपको 312 का लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर हम देखेंगे इसका अर्निंग भी आज आने वाला था इस पे इंडिया बुल हाउसिंग, अगर हम देखते हैं इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में ये बढ़िया सा स्टॉक है, कोई सॉरी बढ़िया सा स्टॉक मतलब हमारा swing trade के लिए हमने लिया हुआ है, ऐसा कोई इसमें लॉन्ग टर्म पोजीशन तो कोई नहीं करेंगे इस पे, क्योंकि इतना बड़ा सा स्टॉक जब जहाँ पे फॉल हुआ है तो इसमें लॉन्ग टर्म के लिए रहने का कोई रीज़न नहीं है। लेकिन हम इसमें swing trade में एक अच्छा सा मुनाफा ले सकते हैं, ठीक है। अगर हम देखेंगे अभी रिजल्ट तो इसमें नहीं दिखा रहा है जो कि स्क्रीनर पे, बाद में कल इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। चलिए अभी आप उसी लेवल पे निकल जाइए क्योंकि ये swing trade स्टॉक है, ठीक है। मैं जो आपको बता रहा था कि लास्ट दो स्टॉक में आपको बताऊंगा जो कि जिसमें आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए। फ्रेंड्स वो स्टॉक बताने का टाइम आ चुका है, जो कि पहला स्टॉक है karur vysya bank. फ्रेंड्स मैंने आपको बहुत बार बताया हूँ कि ये स्टॉक में यहाँ पे पोजीशन बनाने के लिए अगर आप जाएंगे तो मैं वीडियो का लिंक भी दे दूंगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। मैंने एक कुछ दिन पहले मैंने यहाँ पे बताया भी था कि ये स्टॉक में पोजीशन बनाई है, यहाँ पे मैंने बताया था, ये लेवल पे मैंने बताया था, जो कि अगस्त चौदह तारीख को, आई थिंक अगस्त चौदह तारीख का वीडियो आप देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे मैंने पोजीशन बनाने के लिए बताया था। तो यहाँ से अगर पोजीशन आप बना के चले होते तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए अगस्त चौदह तारीख, ठीक है, यहाँ से, यहाँ से लेकर अगर यहाँ तक चलते तो एक थर्टी सिक्स परसेंटेज का गेन है। हमें कितना दिन लगा, थ्री मंथ्स लगा है फ्रेंड्स, कोई बुरा नहीं है, ऐसा बढ़िया बढ़िया गेन आपको मिलता रहेगा। ये स्टॉक से प्रॉफिट बुकिंग किए, दूसरा स्टॉक में गए, मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ थर्टी फोर्टी परसेंट ईजिली आपको मिल सकता है फ्रेंड्स, मिल सकता है, ये मिलता है। ऐसा नहीं है कि पहली बार ऐसा हो रहा है हमारे साथ में, ऐसा नहीं है, क्योंकि जहाँ पे हंड्रेड परसेंट टू हंड्रेड परसेंट का गेन आता है उसको तो मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ ना, मैं swing trade की बात करता हूँ। थर्टी फोर्टी परसेंट की एक्सपेक्टेशन हम रखते हैं, वो मिलता है। जब मेरा साथ में हो रहा है कंटिन्यूसली कुछ साल से मैं करते आ रहा हूँ, तो मैं वही आपको रिकमेंड करना चाहूँगा, आप भी करके अच्छा सा गेन ले सकते हैं अगर आप, लेकिन फिर भी आपके पास में टाइम नहीं, अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में हैं अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका इन्वेस्टमेंट अगर लॉन्ग टर्म में है फिर भी बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इन्वेस्टमेंट जरूर होना चाहिए। एफडी से बेहतरीन रिटर्न आपको यहाँ पे मिल सकता है, जो कि stock market में। अगर आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो बनाएं या तो फिर swing trade कीजिए, कोई भी कीजिए आपका टाइम के हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग जरूर कर लीजिएगा, जो कि सिक्सटी के लेवल पे मैं भी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लूँगा, तो आप अपने हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिएगा। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए प्रॉफिट बुक करने के बाद में स्टॉक अगर पाँच परसेंट दस परसेंट वहाँ से अगर ऊपर जाता है तो उस टाइम पे आपको बिल्कुल रिग्रेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्टॉक एक बार आपने कोई भी स्टॉक से आपका गेन का परसेंटेज अगर आपने ले लिया उसके बाद में कभी भी आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए, स्टॉक कहीं पे भी जाए, ठीक है। मैंने बजाज फाइनेंस सेल किया, सेल करने के बाद में स्टॉक भागता रहा, ऐसा किसी के पीछे थोड़ी भागना है। हम तो फिर और एक स्ट्रैटेजी अप्लाई करेंगे ना, हम देखेंगे किस स्टॉक में फिर पोजीशन बनाएंगे जहाँ पे कंसोलिडेशन चल रहा होगा, ठीक है, उस स्टॉक में फिर हम एंट्री लेंगे, वहाँ से फिर गेन लेंगे। लेकिन हो सकता है किसी भी स्टॉक में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, टाइम करेक्शन तो हो सकता है किसी भी स्टॉक में, लेकिन उसके लिए हमें बिल्कुल तैयार रहना चाहिए, क्योंकि हमें जहाँ पे फोर्टी परसेंट का गेन की बात हम करते हैं तो एक साल का पीरियड भी हम रखते हैं, ठीक है। किसी स्टॉक में हमें थ्री मंथ्स में मिल जाता है, किसी स्टॉक में टू मंथ्स में मिल जाता है, किसी स्टॉक में फोर मंथ्स में मिल जाता है। अभी मेरा चैनल स्टार्ट हुआ है, अभी थ्री मंथ्स हुआ है फ्रेंड्स। अगर आप जाएंगे लास्ट वीडियो में आपको पूरा एनालिसिस मिल जाएगा। देखिए मेरा बात में अगर भरोसा आपको नहीं हो रहा है, आप पूरा वीडियो देख लीजिए, पूरा वीडियो देख के एक नोट बनाइए कितना स्टॉक मैंने बताया, कितना स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग हुआ है, तो उसी हिसाब से आप फिर आगे का प्लान कर सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं जो बोल रहा हूँ मेरी बात पे आके आपको आपका हार्ड मनी इन्वेस्ट करना है। पहले आप पेपर देख लीजिए, एक बार आजमा लीजिए, ठीक है, एक एक स्टॉक लेके आजमा लीजिए, अगर सही बराबर फिट बैठता है एनालिसिस के हिसाब से तो फिर कीजिए, ठीक है। ऐसा जरूरी थोड़ी है कि एक लाख इन्वेस्टमेंट करना है, तो आप एक एक शेयर लेके भी देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि टेन दस नंबर स्टॉक है।
फ्रेंड्स rbl bank है, rbl bank के बारे में मैंने आपको यहाँ पे बहुत बार बताया कि इसको लेके चल सकते हैं, क्योंकि मुझे मालूम है rbl bank के बारे में उस टाइम पे बहुत सारे कमेंट्स भी आया था कि हाँ इसमें हो सकता है प्रॉफिट। बहुत सारे चैनल में हमारा बहुत सारे सब्सक्राइबर ने लिए हुए, मुझे मालूम है, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक अच्छा सा प्रॉफिट आ रहा है, ग्रुप में आदमी लोग सब खुश हो रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं कि सर इसमें हमने प्रॉफिट ले लिया, प्रॉफिट ले लिया, थर्टी परसेंट का प्रॉफिट ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर प्रॉफिट बुकिंग का आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक यहाँ तक जा सकता है, ठीक है, जो कि 267 तक। मैं ये स्टॉक को ड्रैग करके चल रहा हूँ 267 तक। अगर आप सेफली अगर आप, अ, swingtrade कर रहे हैं तो अगर आपको यहाँ पे थ्री मंथ्स में एक थर्टी परसेंट इसका गेन मिल गया, आप अगर प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं ये स्टॉक को यहाँ पे 267 लेवल तक ड्रैग करना चाहूँगा, ठीक है। अगर आपको ड्रैग करना है तो वहाँ तक जा सकते हैं, नहीं तो अभी प्रॉफिट पे आप निकल सकते हैं। फ्रेंड्स यही सब वीडियो था। अगर आपको ये वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला, अगर कुछ जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। फ्रेंड्स आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है, और वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, कर लीजिए। आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, फ्रेंड को शेयर भी नहीं करते हैं, ठीक है, आप भी अपना काम कर दीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं तो अपना काम कर रहा हूँ, तो मैं आपको swing trading का और जहाँ पे long term investment का स्टॉक बढ़िया बढ़िया स्टॉक ला के देता हूँ, तो आप उस हिसाब से आप भी थोड़ा सा मुझे मोटिवेशन मोटिवेट कीजिए, ठीक। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।